हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण के अंतर्गत विशेषण, विशेषण की परिभाषा, भेद और उदाहरण। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि विशेषण किसे कहते हैं। तो बच्चों, हमारा आज का पाठ क्या है? विशेषण। और आइए जानते हैं यहाँ पर कि विशेषण किसे कहते हैं। आप ध्यान दें, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। आप यूं भी कह सकते हैं, जो शब्द विशेषता बतलाते हैं उन्हें विशेषण कह सकते हैं, और जिनकी विशेषता बताई जाती है उन्हें क्या कहते हैं? विशेष्य। तो आप क्या लिखेंगे? आप लिखेंगे जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं, या जो शब्द विशेषता बतलाते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं, और जिनकी विशेषता बताई जाती है उन्हें विशेष्य कहते हैं। आइए देखते हैं उदाहरण यहाँ पर, जैसे कि गोरा, काला, अच्छा, बुरा, सुंदर, मीठा आदि। उदाहरण के लिए आप देखें, आसमान का रंग नीला है, तो इसमें नीला क्या है? विशेषण है, क्योंकि आसमान की विशेषता क्या है कि वह नीला है, तो यहाँ पर नीला विशेषण है। और आकाश क्या है? विशेष्य, क्योंकि जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे क्या कहते हैं? विशेष्य। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, जिनकी विशेषता बताई जाती है उन्हें विशेष्य कहते हैं। तो इस उदाहरण में नीला क्या होगा? विशेषण, और आकाश क्या होगा? विशेष्य। इसके बाद आइए देखते हैं अगला उदाहरण, मोहन एक अच्छा लड़का है। इसमें अच्छा क्या है? विशेषण है, क्योंकि मोहन की विशेषता क्या है कि वह अच्छा है। और विशेषता किसकी बताई जा रही है? मोहन की। तो मोहन क्या है यहाँ पर? विशेष्य है। तो आपने सीख लिया होगा कि यहाँ पर जो है विशेष्य और विशेषण किस प्रकार से आप अलग कर सकते हैं। इसके बाद आइए जानते हैं विशेषण के भेद। विशेषण के मुख्य रूप से चार भेद हैं। नंबर एक गुणात्मक विशेषण, नंबर दो परिमाणवाचक विशेषण, नंबर तीन संख्यावाचक विशेषण और नंबर चार सार्वनामिक विशेषण। तो इस प्रकार से आप लिखेंगे कि विशेषण के मुख्य रूप से चार भेद होते हैं। नंबर एक गुणात्मक विशेषण, नंबर दो परिमाण परिमाणवाचक विशेषण, नंबर तीन संख्यावाचक और नंबर चार सार्वनामिक विशेषण।
आइए सबसे पहले जानते हैं गुणात्मक विशेषण। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, धर्म, स्वभाव आदि का बोध कराते हैं उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। आपने देखा यहाँ पर नंबर वन क्या था हमारे पास? गुणात्मक विशेषण। और जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, धर्म, स्वभाव आदि का बोध कराते हैं यानी कि ज्ञान कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे अच्छा, पुराना, झूठा, सफेद आदि। आइए उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। आप देखें यहाँ पर गाय का रंग सफेद है, मंजू का घर पुराना है, वे लड़के झूठ बोलते हैं, मोहन बहुत मोटा लड़का है। तो यहाँ पर आपने देखा कि गाय का रंग कैसा है? सफेद। मंजू का घर कैसा है? पुराना। वे लड़के कैसे बोलते हैं? झूठ बोलते हैं। और मोहन कैसा लड़का है? मोटा लड़का है। तो यहाँ पर ये क्या है? गुणात्मक विशेषण, यानी कि जहाँ पर गुण, धर्म, स्वभाव आदि का बोध होता है उन्हें क्या कहते हैं? गुणात्मक विशेषण। आप देखें यहाँ पर ध्यान दें, गुणात्मक विशेषण को निम्न प्रकार से भी समझा जा सकता है। गुणबोधक जैसे कि अच्छा, बुरा, गोरा, वीर, कायर, क्रोधी आदि, ये क्या हैं? गुणबोधक विशेषण हैं। और रंगबोधक जैसे सफेद, हरा, नीला, पीला, लाल, काला आदि। तो यहाँ पर क्या है ये? रंगबोधक विशेषण। आकार बोधक विशेषण मोटा, पतला, गोल, लंबा, चौड़ा, ये क्या है सब? आकार बोधक विशेषण। और काल बोधक नया, पुराना। तो इसी प्रकार से आपने देखा था ऊपर के जो वाक्यों में उदाहरण थे वो कैसे थे? अच्छा, बुरा, गोरा, वीर, कायर, क्रोधी, इसी प्रकार के थे ना। गाय का रंग कैसा है? सफेद है। आपने देखा था यहाँ पर पहला उदाहरण, गाय का रंग कैसा है? सफेद है। और सफेद कैसा विशेषण है? रंग बोधक विशेषण। यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, सफेद, हरा, नीला, पीला, लाल, तो ये क्या है? रंग बोधक विशेषण। इसके बाद आइए देखते हैं यहाँ पर संख्यावाचक विशेषण। नंबर दो हमारे पास संख्यावाचक विशेषण। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हैं उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। तो आप इसी प्रकार से लिखेंगे कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की संज्ञा का बोध, संख्या का बोध कराते हैं, यानी संख्या आप समझते हैं ना, एक दो तीन चार पाँच कुछ अधिक, इस प्रकार का जो बोध कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? संख्यावाचक विशेषण। जैसे दस किताब, चार मित्र, कुछ छात्र, कई लोग, सात दिन, दस वर्ष, ये सब क्या हैं? संख्याओं का बोध करा रहे हैं, तो इसलिए ये संख्यावाचक विशेषण कहलाएंगे। उदाहरण के लिए मेरे पास दस किताब हैं, तो दस क्या है यहाँ पर? एक संख्या है। आप जानते हैं ना दस क्या है? संख्या है एक हमारे पास, तो ये क्या है? संख्यावाचक विशेषण। किताब की विशेषता क्या है? कि वे दस हैं। और मंजू के चार मित्र हैं, तो यहाँ पर जो चार क्या है? संख्यावाचक। कई लोग वहाँ पर हैं तो कई क्या है? संख्या का बोध करा रहा है। एक, दो, चार, छः नहीं, कई सारे लोग। और कुछ छात्र आज विद्यालय नहीं आए तो यहाँ पर जो है कुछ शब्द जो है यहाँ पर ये क्या है? संख्या का बोध करा रहा है। तो इसी प्रकार से आप देखेंगे यहाँ पर संख्यावाचक विशेषण को दो भागों में बांटा गया है, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक। आपने देखा ऊपर के वाक्यों में जैसे दस, चार, दसवां, है ना? तो इस प्रकार से ये क्या है? निश्चित संख्या बता रहे हैं। उनके पास चार गायें हैं, उसके पास दस किताबें हैं। तो ये क्या है? जो चार और दस बताए जा रहे हैं क्या है? निश्चित संख्या है। उससे ना तो कम और ना उससे अधिक, कुल मिलाकर कितनी? दस किताब। तो ये क्या है? एक निश्चित संख्या है, इसीलिए क्या कहेंगे इसे? निश्चित संख्यावाचक विशेषण। और अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण जैसे कुछ छात्र, कई लोग, तो यहाँ पर क्या है? एक निश्चित संख्या नहीं दी गई है। यहाँ पर दस, पाँच, दो, आठ, बारह कुछ नहीं कहा गया। यहाँ पर क्या कहा गया? कुछ छात्र। अब इसे कुछ भी हो सकते हैं संख्या में, तो इस प्रकार की संख्याओं को क्या बोलते हैं? अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। इसके बाद आइए जानते हैं यहाँ पर सार्वनामिक विशेषण। नंबर तीन है हमारे पास विशेषण के भेदों में सार्वनामिक विशेषण। वे सर्वनाम जो किसी संज्ञा की ओर संकेत करते हैं उन्हें संकेतवाचक विशेषण या सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए आप देखें यहाँ पर, यह किताब हिंदी व्याकरण की है, वह आदमी घर जा रहा है, ये किताब किसकी है? तो यहाँ पर देखा आपने, वह लड़का बहुत होशियार है। तो ये सब किसके उदाहरण है? सार्वनामिक विशेषण की। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, वे सर्वनाम जो किसी संज्ञा की ओर संकेत करते हैं उन्हें संकेतवाचक विशेषण या सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं पहले उदाहरण में यह किताब, तो किसकी ओर इशारा हो रहा है? किताब की ओर संकेत किया जा रहा है ना, किताब की ओर। आप उंगली से संकेत कर सकते हैं कि यह किताब हिंदी व्याकरण की है, और आप उंगली से इशारा कर सकते हैं कि वह आदमी घर जा रहा है, कोई सड़क पर जा रहा है, तो आप क्या करेंगे? उंगली से बताएंगे ना कि वह आदमी घर जा रहा है। तो ये क्या है? संकेतवाचक विशेषण। इसी को सार्वनामिक विशेषण भी कहते हैं। इसके बाद आइए जानते हैं यहाँ पर परिमाणवाचक विशेषण। जिन विशेषण शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम के परिमाण यानी कि मात्रा, नापतोल का बोध होता है उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे एक किलो घी, दो किलो दूध, तीन किलोमीटर, कम लोग, थोड़ा पानी, ये सब क्या हैं? परिमाणवाचक विशेषण। इनसे आप देखें यहाँ पर उदाहरण, परिमाणवाचक विशेषण को दो भागों में बांटा गया है, निश्चित परिमाणवाचक और अनिश्चित परिमाणवाचक। जैसे कि आपने देखा था निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक, उसी प्रकार से इसके भी दो भेद होते हैं परिमाणवाचक विशेषण के। जैसे कि निश्चित संख्या में आप देख सकते हैं कि वह जो है दो किलो सेब लेकर आया, तो यहाँ पर क्या है, एक फिक्स बताया गया है कि कितने लाया था, दो किलो, ना तो कम और ना ज़्यादा। दो किलो दूध लेकर आ जाओ, तो यहाँ पर जो है दो किलो की बात की जा रही है। वह लड़का तीन किलोमीटर पैदल गया, तो यहाँ पर तीन किलोमीटर से ना तो कम गया ना ज़्यादा, कितना गया, ठीक ठीक तीन किलोमीटर। तो ये क्या है, निश्चित परिमाणवाचक। और अनिश्चित परिमाणवाचक किसे कहते हैं, जैसे कम लोग, थोड़ा पानी गर्म करके देना, बहुत सी किताबें पढ़ ली, ढेर सारा पैसा कमाया, तो ये क्या है, अनिश्चित परिमाणवाचक, जिसमें कि पैसे की या किताब का या पानी का जो है कोई संख्या नहीं बताई गई कि कितने। तो यहाँ पर क्या है, थोड़ा पानी, यानी कि एक लीटर दो लीटर पानी नहीं कहा गया यहाँ पर। यहाँ पर क्या कहा गया, थोड़ा पानी। तो ये क्या है, अनिश्चित परिमाणवाचक। यहाँ पर नापतोल तो की गई लेकिन कितनी, अनिश्चित की गई। तो इस प्रकार से इसे क्या कहेंगे हम, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। तो आप ध्यान दें यहाँ पर, यहाँ पर जहाँ भी जो है परिणाम लिखा है परिणामवाचक, यहाँ पर क्या लिखेंगे आप, परिमाणवाचक, परिमाणवाचक विशेषण लिखेंगे आप। परि अणा की जगह यहाँ पे मान लिखेंगे, परिमाणवाचक मान लिखेंगे आप यहाँ पर, परिमाणवाचक विशेषण। तो इस प्रकार से बच्चों आज का चैप्टर आपने देखा, यहाँ पर हमने क्या बताया आपको, विशेषण, परिभाषा, भेद और उदाहरण विशेषण के। उम्मीद है कि आपके समझ में आया होगा। आज के लिए इतना काफ़ी है। आपका दिन शुभ हो।